हलो एवरिवन, होप यॉर डूइंग वेल, आज एक नया वीडियो आपके लिए महमूद गजनी के उपर, लेकिन उसके पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो लाइक और शेर करें, इसको सब्सक्राइब करें, पूरा वीडियो देखें, वीडियो बनाने के लिए काफी म चलिए, महमूद गजनी से थोड़ा सा आगे बनने से पहले एक बैगराउंड जानना बहुत ही जादा इंपोर्टेंट है, तो सबसे पहले देख लेते हैं, बैगराउंड यहां पर हुआ कैसे, प्रॉफिट मुहम्मद के बाद में, जो थर्ड खैलिफेट है, जैसे को हम सेंचुरी की बात कर रहा हूं, मैं सम्टिंग अराउंड एट फिफ्टीज में ही यह इतना एक्सपांशन हो चुका था, उसके बाद में यह जो औरेंज में जो एरिया है, तो दाट वस दी एरिया विच वस अंडर दी सूजरिनिटी ऑफ दी अबासित, मतलब जैसे वो इवरे जगर देखा जाए, तो जितने भी यहां पर रेट दिख रहे हैं, यलो दिख रहे हैं, दे वेर अंडर दी सूजरिनिटी और दी डॉमिनेशन और समकर्ण अब दी मुस्लिम सल्तनत्स, ठीक है, विच वेर वेरी मच टाइड अप विद अबासित खैलिफेट, तो अ अगर हम आगे का जो हिस्ट्री देखते हैं, तो विएर मोस्ली कंसर्ट विद इस पर्टिकुलर पार्ट, क्योंकि मेहमुद घजनेवी का जो एक्स्पांशन है, यह इस पर्टिकलर एरिया में, अगर आगे का जो इंडिया साइड में हुआ था, ठीक है, अब यहां पर यह कैसे हैं, कि इन्होंने अपनी जो आर्मी का जो पूरा एनरजी है, तो इस डिरिक्शन में इन्होंने जो टर्क्स होते हैं, तो इनको डिफीट करने के लिए, बिकॉस दे वर नौट इस्लामाइज़ और दीरे दीरे उनका इस्लामाइज़ेशन प्रसेस हुआ, अगर यह य इन्डिया लेकिन इस टाइम पर जो इन्डिया के इंदर जो राचपूत्स और भी जो दूसरे रूलर्स थे, तो वो आपस में कैसा है कि उनकी बीच में बहुत ही जादा मद्बेद था, और वो लोग एक जुट नहीं हो पाए, तो यह तर्क्स इस तरफ अगर और आगे की तरफ जाओगे आप, तो यहां से इंडिया की तरफ, obviously, as you know the map के चाइना पड़ेगा, मंगोलिस्तान पड़ेगा, मिंस मंगोलिया पड़ेगा, तो वहां के जो टर्क्स थे, इनका एक बहुत ही बड़ा गुरू है, जिसको लोग कहते हैं, वहां से लोग लेने चपना मानत तो वहां से चाइना, मंगोलिया यह जितने भी जो यह वहां के जो रही वासी थे, तो यह ट्रांस ओक्सी आना तक दिरे दिरे लोग पहुंच चुके थे, इस पर्टिकुलर एरिया, मैं बताऊंगा ट्रांस ओक्सी आना में कौन से रीजन आते हैं, तो वह मंगोलिया तो मुस्लिम आर्मी से इनकी फाइट होगी, अब यहां के जो लोग होते थे ना, तो इरानियन्स यह इरान पड़ेगा यहां पर, यह जो मैं माक कर रहा हूँ ना, खुरासान यह सब जितने भी है, सीस्तान तो अफगानिस्तान में पड़ेगा, लेकिन यह खुरासान है, परशिया यह जो देख रहे हो आप, आगे और भी मैप देखेंगे हम लोग, तो देस इस पर्टिकलर इरान, तो वहां के लोग जो वहां से मंगोलिया, चाइना, सिंकियां प्रोविन से जो आए थे, तो यह एक ट्रांजिशनल जोन बन चुका था, कौन सा यह ट्रांजॉक जी आना, तो इन पबलिक को है ना, मिन्स यह लोगों को as a slave, palace guard, mercenaries यह लोगों ने अपने यहां पर रखा, and they converted them to Islam, ऐसे हो गया, और वो जो टर्किश मिलिटरी है, वो जो वहां से आने वाले लोग है, वो इतने जादा like higher grades पर पहुंच जाते हैं, कि दीरे दीरे वो इसा है कि टर्किश ने, जो immigrants थे, वो लोगों ने अपने आपको Islamist किया, और वो लोगों ने अपने आपको Persian culture में भी डाल लिया, क्योंकि Persian एक culture ऐसा था वो टाइम पर इरान का culture, that was very much associated, means एक Arabian culture था और एक Persian culture था, तो ये दो culture को बहुत ही ज़दा लोग अपनाते थे, ऐस और obviously वो थोड़ा सा हवी हो जाता है, most powerful dynasty, वहाँ पर जो थी, तो that was the Abbasid, और उसके बाद में फिर एक समानिद, तो समानिद, समानिद के बाद में गजनविद, मैं बताऊंगा समानिद कौन सा एरिया है, ठीक है, चलिए, आगे बढ़ते हैं अभी, अब ये समानिद कौन ह तो समानिद एक सुनी पर्शियन एमपाइर है, जो खोरासान और ट्रांस ऑगजियाना नाम का जो रीजन है, तो वहाँ पर वो एमर्ज होती है, अब यहाँ पर देख लो, यह बैक्टरिया यह तो अफगानिस्तान में पढ़ेगा, मैं जैसे आपको बता रहा था कि ट्रां यह हो जाता है, तजीकिस्तान, किर्गिस्तान, किर्गिस्तान, तजीकिस्तान, उसके बाद में अफगानिस्तान, ठीक है, तो यहाँ पर यह जो एरियाज है, यह वाले जो एरियाज है, तो इट इस नोन ऐस ट्रांस ऑगजियाना, और यहाँ पर जो लोग है ना, वो कहां स हो जाता है और यहां से धीरे-धीरे जो होट्स है मतलब जो इनकी सेना वगेरा है तो ऐसे रास्ते करके इंडिया की तरफ क्रूज होती ऐसे रास्ते करके यहां पर जाती क्योंकि पास्स ही इनके लिए रास्ता खुलते हैं ऐसे कोई सी रूट बगेरा तो वहाँ पर था नहीं, सी रूट से आने वाले तो यह ब्रिटिश असी थे और अब्वियसली वहाँ पर सी रूट ऐसे कोई था नहीं, तो यह लैंड रूट से ही आते थे, जैसे नेपाल को तो आप देखो गई, और हिमालियास तो वहाँ पर एक बाउंटरी बारियर पढ़ता ही है, तो एक डिफरेंट डिफरेंट पासे से, बलकि यह मुसलिम जो इन्वेशन्स हुआ है, वही नहीं, बलकि जो पहले आरिन इन्वेशन्स भी हुआ है, और भी जो पोस्ट मॉरियन टाइम के और भी जितने भी इन्वेशन्स हुए, दे गें फ्रॉम देस पर्टिकुलर पासे सुन ली, ठीक है, तो यह समानित का यह जितना भी ब्ल्यू एरिया आपको दिख रहा है, देवर अब दी समानित, अब समानित कौन है, अब बासित कैलिफेट के बाद में यह एरिया में अपना जो राजपार्ट कायम करने वाले देवर दी समानित, तो यह के सुन्नी पर्शेन एंपायर था, खोरासान और ट्रांस ओक्जिय वेस्टन किर्गिस्तान, नौर्थ वेस्टन टर्कमेनिस्तान, सदन कजाकिस्तान, तो यह फाइफ कंट्रीज को मिला करके ट्रांस ओक्जियाना, पहले ऐसे कोई नैशनलिसम नहीं था, तो ऐसे कोई कंट्रीज नहीं थी, जो जहां पर भी पहुचता है, उसका एरिया उतन के चलते हैं, लेकिन, 962 में ही एक जो गवर्नर होता है, समानित का, जसका नाम होता है, अलबतगीन, तो अलबतगीन एक टॉकिस स्लेव है, और अपना अलग से एक छोटा मोटा एक प्रिंसिपालिटी निकाल लिया, और गजनवीट एम्पायर का जो फाइंडिया, और गज अलबतगीन, तो उन्होंने किया था, ऐसे का जाता है, लाइक सुल्तान समानित गुलाम अलबतगीन, ठीक है, तो यह वस दिस स्लेव, और खोरासान उन्होंने यहाँ से जीत लिया था समानित से, चलिए, और देखते हैं, कि नेक्स्ट स्लाइड में क्या है, गजनवीट ए was the father of the Mehmood Ghazni, और Mehmood Ghaznavi का एक भाई भी था, जिसका नाम था Ismail, सुभुक्तगीन कैसा है, कि सुभुक्तगीन ने अपने बेटे Ismail को थ्रोन दिया था, बट Mehmood Ghaznavi was very much energetic, और उनको ये लगा कि, लाइक मेरा जो यहां पर जो शेर है कहीं ना कहीं, problem में फस जाएगा, अब इतना lineage डिसकस नहीं करेंगे, तो Ghaznavi became, like Mehmood became the first सुल्तान, ऐसे का जाता है कि, इनको as a first title मिला था सुल्तान का, into the medieval world, मेhmood Ghazni, at the end of the 9th century, खोरासान, ट्रांस ओक्जियाना, parts of Iran were being ruled by समानिज, who were Iranian by descent, जैसे मैंने बताया था आपको, और अलब्तगी ने वहाँ से अपना, यहां पर जो भी है, section को अलग किया, उनसे जीत करके, he started ruling from खुरासान, समानित किंडम यहां पर end होता है, और Ghaznavić 962 से ही, जो है, वो powerful हो जाता है, धीरे धीरे, लेकिन जो मैमूद गजनी है, he became the very much important ruler, of this particular dynasty, और Ghaznavić को हम लोग मैमूद गजनी सी ही, associate करके देखते हैं, आपको शायद पता भी होगा या नहीं होगा, लेकिन यह useful information आप ही के लिए है, कि he was not the founder, बलकि अलब्तगीन, नलब्तगीन के बाद में सुबुक्तगीन, और सुबुक्तगीन के बाद में मैमूद गजनी है, ठीक है, चलो, मैमूद, सन अफ सुबुक्तगीन यहां पर लिखा हुआ है, और उसके बाद में 17 expeditions, यह तो हमको पता ही है, लेकिन आज़ डीटेल में देखते हैं ऐसे, मैमूद's campaign, अब स्टार्टिंग के जो raids हैं, ठीक है, मैमूद's campaigns, अब एक particular, वहाँ पर एक ऐसा system था, कि घुर नाम का जो area है, थोड़ा सा पीछे जाते हैं, वो वाले इसमें, map में, हाँ, यहाँ पर, तो यह जो काबुल लाम का यह सब जो area है, मतलब इस particular region, अफगानिस्तान का जो part है, तो दो बहुत important चीज़े हैं यहाँ पर, कि aggressiveness of the Islamist Turks, उनके अंदर aggressiveness बहुत था, कि उनको नए areas को conquer करना है, जीतना है, और उनके पास killful horsemen थे, उनके पास घूड सवार अच्छे तो उनके पास घोड़े अच्छे थे, उनके पास वो जो supply होती थी ना उस तरफ से, तो घोड़ों की बहुत ही अच्छी breed वो अपने पास रख लिया करते थे, और Central Asian जो breed होती है, बहुत ही मजबूत होती है, और वो इंडियन्स के पास इतना ज़ादा नहीं पहुँच पाती थी, नमबर वन ये हो गया, नमबर टू दाट वस दिगाजी स्पिरिट, मतलब उनको मैक्स तो मैक्स लैंड जीतना है, और उसके बाद में इसलाम के नाम उनको वहाँ पर जाके रोशन करना है, स्टाइड बुक्स होती है, सतीश चंद्रा हो गया जैसे मैंने बताया था, तो रीड उन्ली स्टाइड बुक्स, डैट विल बी हेलफुल फॉर यू, स्टार्टिंग का जो रेड होता है महमुद गजनी का, तो वो हिंदू शाही रूलर, अब ये हंदू शाही रूलर कहां पर होते हैं, ये होते हैं पेशावर में, ये जो पाकिस्तान का जो इरिया दिख रहा है यहां पर पेशावर में, अब उन थाउसन वन में एक जबर्दस्त बैटल होती है, जैपाल और मेहमूद गजनी और मेहमूद गजनी ने जैपाल को हरा दिया राजा जैपाल यहाँ पर हार जाते हैं और राजा जैपाल ने अपने आपको एक यहाँ पर बहुत ही जादा उनको अपने आपको एक इंसल्टिंग फील हुआ और उन्होंने अपने आपको ऐसे आग लगा लिए और उनकी देथ हो जाती है देथ होने के बाद में आनंदपाल जो उनके बेटे हैं अब वन थाउजन नाइन एडी में एक बहुत ही जबरदस बैटल होई इंड़स वही पाकिस्तान फ्रेंटायर जो अमारा निर्थ वेंटायर है वहीं पर थे हिंदू शाही किंडम तो एक बहुत ही मजबूत किंडम थी उस टाइम पर हमुथ गजनवी ने हिंदू शाही इसको भी डिफीट कर दिया बेकॉज राजपूत सेक्शन जो है वो काफी आपस में जो है उनके मदबेत थे वो एक अच्छा खासा फ्रेंट नहीं यहाँ पर रेस कर पाए अगेंस दी मुस्लिम इन्वेजन अब यहाँ पर नागर कोट का जो किला है देखो नागर कोट का एक किला कांगरा वैली में भी है ओके हिमाचल में तो डोंट गेट कन्फूजड विथ यह नागर कोट का किला इट इस डिफरेंट ठीक है इसको भीम नगर नागर कोट भी कहते हैं तो यह किला महमूद गजनी तोटल ये डेस्ट्रॉई कर दिया मतलब किला जीत लिया और यहां पर आनंद पाल को इन्होंने हरा दिया 1015 में मेहमूद गजनी ने वापस से इन्वेड किया लाहौर और उसने फाइनली यहां पर राजा आनंद पाल को हरा दिया 1015 मिन का पूरा एपिसोड एंड हो जाता है अब यहां पर इनका एंपायर दीखिए कितना बड़ा है गजनवीत कट फ्रॉम दी कैस्पीन सी से लेकर के साउध गुजरात यहां पर साउध गुजरात लोग ने यहां पर मैप में नहीं दिया तो अभी आपको क्लियर हो गया होगा अब बासित कैलिफेट यहां पर जो है वो गजनवीत से ही उनके बाउंटरीज लगते हैं यहां पर और यहां पर देखो टिबेटिन किंडम्स काश्मीर और इसके बाद में ओईगुर्स कारलुक्स यह जो पार्ट है मेहमुद गजनी के कुछ साल पहले पहले तक वो जो एरिया था काबुल नौर्थ वेस्टन फ्रेंटायर तो डाट वस वेरी मच ओपन फॉर दा इन्वेजन आफ इंडिया मतलब जब यहां पर गजनवीत जब गद्धी पर बैठते हैं तो नौर्थ वेस्टन फ्रेंटायर जो एक सम कैंड ओफ धी एक धाल जिसको हम लोग बोल सकते हैं ठीक है जो एक समाल के रखती थी कि हाँ बाहर से अगर कोई भी आएगा तो हम उसको डिफीट कर लेंगे लेकिन इतने इंवेशन्स हुए वहाँ पर और हिंदू शाय किंडम्स ने इतना वहाँ पर इंवेशन्स को जेला है कि उनकी जो पावर है वो कम हो गई और दूसरे जो किंडम्स है तो वो उनकी एड एड एन हेल्प के लिए नहीं आपा रहे थे ठीक है तो यहाँ पर इंवेशन और भी हो सकता है कि कुछ सालों के लिए टल जाता अब 1000 हम लोगों ने तो मेहमुद गजनवी का कैमपेंग देखा ही है 2015 में महमुद गजनवी ने काश्मीर के ओपर अटाक किया था ठीक है यह कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट मैं बताता हूं आपको इस तरीके से कि वो लोगों ने कोई अपना एक नया फ्रंट ओपन ही नहीं किया फॉर दी मुस्लिम्स इन्वेशन चाहे वो महमुद गजनी हो या महमुद गुरी हो end of 2015 महमुद गजनवी वापस से अपनी forces लेकर के निकलता है हिमालिया की तरफ और वहाँ पर कुछ राजपूद जो लोग हैं यह यहाँ पर महमुद गजनी को aid करते हैं ठीक है और वहाँ पर एक local राजपूद राजा होता है बुलंद शेहर modern UP में उसको defeat करते होए ठीक है capture किया ठीक है 1018 तो यह एक बहुत ही बड़ा एक attempt था भाई दे महमुद गजनवी यह जो आप देख रहे हैं कन्नौज 1080 लेटर मतुरा वरिंदावन और ग्वालियर तो यह जो campaigns थे 1018 वाला जो कन्नौज वाला है तो it was very much profitable for the महमुद गजनी और वो profit वो कहां पर use किया करत हम लोगो बाद में देखेंगे ठीक है और जो उसके बाद में जो दो invasions हुए 1019 और 1021 में तो वो इतना कुछ खास नहीं हुआ 1022 आप तो देखी रहे हो विरिंदावन कालिंजार और ग्वालियर यह वाला है तो most important was the sack of Somnath यह तो आपको कहीं ना कहीं आपने कहानी सुनी होगी कि महमूद गजनी अपने बहुत सारे forces को लेकर के आता है और यहां पर उसने सोमनात के जो मंदिर है तो उसके ओपर attack किया क्योंकि वहां पर ऐसे पता चलाता है कि बहुत सारा gold है और शिवलिंगम को भी उसने break कर दिया और ऐसे according to facts 2 million dollars Somnath expedition से यहां पर महमूद गज 1027 में था सिंद की जो जाट लोग जो थे सिंद में ठीक है वहां के लिए और 1030 में महमूद गजनेवी की यहां पर देथ हो जाती है तो एक महमूद गजनी की देथ के बाद में है ना यहां पर आपको लाइक इतना बुक्स वगेरा में तो दिखाई नहीं देगा लेकिन मै एक एकस्प्लेइन करता हूँ कि आफ्टर 10 एक बैटल होती है सम्थिंग अराउंड 110 40 में 1040 में बैटल ऑफ दंदनाकन तो यह दंदनाकन की बैटल ऐसी हुए कि दो मुस्लिम फोर्चस की बीच में होती है एक होता है सेल्जूक और एक होता है गजनविद तो गजनविद क इंपायर काफी expanded था। इतना expanded था कि एक तरफ उन्होंने अटक किया ख्वारेज में लोग ने और ख्वारेज में के वहाँ पर सल्तनत आ जाती है एक तरफ सेल्जूक्स ने अटक किया और सेल्जूक्स ने major part जो है वो हो नका capture कर लिया ठीक है और सेल्जूक्स सल्तनत 1071 जैसे ने बैटल आफ मैंजी कट किया और उसके बाद में तिल दी बार्डर्स आफ दी टर्की वो लोग पहुँच चुके थे लाइक इतना यह लोग और उसके बाद में फिर वहाँ से जो है उनके जो गवर्नर्स होते हैं और उनके जो फिर्डिटरी चीफ्स होते हैं तो सेल्जुक के बाद में फिर उट्टो मांज ने वहाँ पर कैप्चर किया तो यह कुछ ऐसा चलता है जो वैक्यूम का जो पीरेट है चलो तो मेहमूद ने यहाँ पर अपने आपको बताया है कि भाई बुच शीकन जैसे इमेजेस वगेरा को मूरती भंजग मूरती तोड़ने वाला और उस टाइम पर के बहुत बड़े हिस्टॉरियन जिसको हम लोग अल-बेरूनी कहते हैं जिन्हों ने किताब लिंद लिखी तो ऐसे नहीं कि एक तरीके से जैसे हिस्टॉरियन्स ने से पोट्रे किया है वी आर इंटू दी एकडेमिक्स तो एक बैलन्स भी होना चाहिए अपना बैलन्स भी यहां पर ऐसा है कि वो एक डिफरेंट पार्ट था मेहमुद गजनवी का कि हाँ ही वस अन इन्वेडर लेकिन यहां पर ही वस अलसू दी Men of Arts and Literature क्योंके बड़े-बड़े उसके कोट में है ना बंदे थे लाइक अल-बिरुनी, फिर्दोसी, उद्बी, फारुकी और इन्होंने महमुद गजने की कोट की शान बढ़ा दी फिर्दोसी ने शान आमा लिखा वेरी मच फेमस बुक ठीक है यह ऐसे facts भी आप इसको देख सकते हो यह facts वगेरा exam में directly question पूछ सकता है कि फिर्दोसी ने क्या लिखा या शान आमा किसने लिखा है अल-बिरुनी, composed, तहकी के हिंद और किताब-बिरुनी और किताब-बिरुनी बहुत important है तहकी के हिंद, अल-बिरुनी इंडिया भी कहा जाता है उसको उद्भी, तारीक यमनी तो ऐसे आपको मैस्दा कॉलम में भी पूछ सकता है या तो directly questions आ सकते है चलो, some facts related to मेहमूद गसनी great empire builder, जैसे हम लोग ने देखा कि उसके empire के अंदर ही आज के जो modern 4-5 countries है तो वो समा जाएंगी पूरी use of the optimum resources optimum resources लाइक ऐसे नहीं कि सिर्फ number of soldiers ही दिखाना है आपके soldiers भी मस्बूत होने चाहिए सामने वाला person जो है वो आपके एक soldier जो है, वो सामने वाले के 10 के बराबर होना चाहिए, ऐसी आपकी training होना चाहिए, वो हमारे यहां पर Indians के पास में वो लैक था, swift cavalry movement ये कैसे होता है कि उस टाइम पर एक trend चल रहा था, Central Asia में horseman वाला, cavalry वाला के जितने मजबूत अच्छे घोडे होंगे जितने अच्छे घोड़ सवार होंगे और जितनी अच्छी आपकी cavalry होगी तो आप एक dash से, मतलब dash मतलब एक warfare से सामने वाला area आप connect कर, conquer कर सकते हो, जीच सकते हो और ये चीज है ना, मारे यहां पर लाइक हो रही थी इंडिया में इंडिया में अभी भी बड़े बड़े elephant चल रहे थे, तो वो slow moving forces थी infantry चल रही थी, वो slow moving forces थी और यहां पर इनकी जो forces थी that was very much swift, वो एक ही जटके में जाते, और deep interior तक उनका जो rear है, flank है आगे और पीछे, जितने का भी जो हिस्सा है, जो उनकी enemies हैं तो उन सबी को मार करके वो लोग खतम कर देते, ऐसा, तो ये point हम लोगों ने यहां पर उसको accept नहीं किया, काफी time तक far-sighted vision to make guzni as the rival to बगदाद, अब यहां पर बगदाद जो abbasid califate है, तो उसके time पर तो बगदाद के अंदर तो चार करता था महमूद गजनी, तो उसने अपने यहां पर buildings, architecture वहां पर जो welfare activities ठीक है, तो यह सारी चीजों में उसने लगा दिया, and he was also a lover of justice, मतलब नियाए के मामले में he was very much good, ठीक है leadership qualities obviously, अब अगर देखोगे, महमूद गोरी महमूद गोरी अगर दो ऐसे comparison भी होते है ऐसे text books में, और ऐसे standard books में मैंने देखा भी है, comparison leadership qualities के देखा जा तो leadership की qualities दोनों के दोनों अलाग है like, महमूद गजनभी एक ऐसा commander था, एक ऐसी daring spirit थी उसके अंदर के, उसने ऐसे कोई भी जंग यहां पर नहीं हा रहा जैसे मैंने 1015 का बताया तो it was due to inclement weather weather इतना ठीक नहीं था, और otherwise उसने अपनी Central Asia में भी he was very much powerful और यहां पर India के तरफ भी he was very much powerful, इंडिया की तरफ से महमूद गजनभी ने इस तरीके से attack किया कि धीरे धीरे उसने ऐसे attack किया कि जो राजा को बुंदेल खंड के जो चंडेलास थे तो उनका expansion काफी हद तक थम जाता है, then he moved towards the Somnath तो मतलब उसने step by step सारे राजाओं के ओपर एक साथ उसने attack ने किया और जो राजपूद जो kingdoms थे वो एक दूसरे का तमाशा देख रहे थे like they never came to their aid अगर वो aid के लिए आते तो हो सकता है कि situation would have been different तो यहाँ पर यह one of the most important reason है, leadership qualities like leadership qualities ही ऐसी है, जो leader जो एक ऐसा होता है कि अगर best leader अगर होगा, तो वो अपनी armies को बहुत दूर तक ले जा सकता है वो अपने associates को, वो अपने followers को subordinates को बहुत दूर तक ले जा सकता है अगर leader अगर अच्छा नहीं होगा तो उसकी सारी जो प्रजा है सारी जो subordinates है, associates है कोई काम के नहीं होंगे, ठीक है तो he was having very good leadership qualities चलिए, तो यहाँ पर हम लोग मेहमुद गसनभी का जो topic है गसनी का topic है, वो खतम करते है आगे और भी दूसरे videos के साथ में मिलेंगे hopefully आपको यह video पसंद आया होगा जय हिंद